हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जिसमें हम पढ़ रहे हैं October 2023 के करंट अफेयर को। इस करंट अफेयर श्रृंखला के अंतर्गत अभी तक हमने पॉलिटी के सेक्शन को कवर किया हुआ है, आईआर के सेक्शन को कवर अप किया हुआ है। आज का जो हमारा सेक्शन है वह इकोनॉमी का रहेगा। आज जो हम पढ़ेंगे इकोनॉमी के बारे में। चलिए तो देखते हैं, जिस सबसे पहले इकोनॉमी के टॉपिक को जानते हैं कि इकोनॉमी के संदर्भ में कौन कौन से टॉपिक दिए गए हैं, फिर उसके बारे में विस्तृत में चर्चा करेंगे। तो चलिए तो सबसे पहले जानते हैं इकोनॉमी के संदर्भ में आता है, पहला इसमें आता है कि एम एस स्वामीनाथन के योगदान के बारे में, दूसरा आता है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के बारे में, नोबेल पुरस्कार 2023 के बारे में और अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार जिसमें श्रम बल में महिलाओं के संदर्भ में है। फिर संक्षिप्त सुर्खियां आती हैं, जिसमें संक्षिप्त सुर्खियों में आती है पहली आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 के बारे में पढ़ेंगे, बॉन्ड यील्ड के बारे में पढ़ेंगे, व्यापार और विकास रिपोर्ट के बारे में पढ़ेंगे। फिर इसके बाद त्वरित सुधारात्मक कार्यवाही फ्रेमवर्क के बारे में, भारतीय रिजर्व बैंक बिलफुल डिफॉल्टर्स और लार्ज डिफॉल्टर्स के साथ व्यवहार दिशा निर्देश 2023 जारी किए गए हैं उनके बारे में। फिर आता है इसके संदर्भ में कार्ड ऑन फाइल टोकनाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे, वस्तु एवं सेवा कर के बारे में पढ़ेंगे जिसकी बावनवीं बैठक आयोजित की गई है, राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष के बारे में पढ़ेंगे। फिर I R D A I ने बीमा वाहक दिशा निर्देश जो जारी किए उनके बारे में, क्रिटिकल और सामरिक खनिज के बारे में, इंडिया स्मार्ट सिटीज पुरस्कार प्रतियोगिता के बारे में और पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए Goa road map Goa road map के बारे में, निर्यातित उत्पादों पर शुल्क एवं करों की छूट योजना, स्वचालित स्टेट होल्डर प्रमाण पत्र के बारे में। फिर आता है प्रोजेक्ट मोराइना मेरियाना के बारे में, वैश्विक नवाचार सूचकांक के बारे में। फिर पढ़ेंगे मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक के बारे में, उभरते बाजार बॉन्ड सूचकांक के बारे में, इन सब के संदर्भ में पढ़ेंगे। तो ये अर्थव्यवस्था से रिलेटेड टॉपिक है। चलिए तो शुरू करते हैं आज के हमारे पहले टॉपिक को। चलिए तो शुरू करते हैं आज के हमारा टॉपिक, पहला टॉपिक एम एस स्वामीनाथन के योगदान के बारे में। चलिए तो सबसे पहले देख लेते हैं कि हाल ही में इसकी सुर्खियां क्या रही हैं। हाल ही में प्रसिद्ध कृषि वैज्ञानिक मनकोम्बो संबासिवन स्वामीनाथन का निधन हो गया है। वे एम एस स्वामीनाथन के नाम से लोकप्रिय थे। एम एस स्वामीनाथन के नाम से कौन लोकप्रिय थे? कृषि वैज्ञानिक मनकोम्बो संबासिवन स्वामीनाथन, जिनका हाल ही में निधन हो गया। चलिए तो जानते हैं एम एस स्वामीनाथन द्वारा किए गए सब उनके योगदानों के सबसे पहले महत्व के बारे में जान लेते हैं, फिर उनके बारे में जानेंगे और उनके योगदान के बारे में जानेंगे। तो इसमें सबसे पहले आता है कि उनने कृषि उत्पादकता में सुधार किया, खाद्य उत्पादन में आत्मनिर्भरता में इन्होंने सक्षम बनाया, पारिस्थितिकी तंत्र का संरक्षण किया, लैंगिक समानता को बढ़ावा दिया, अनुसंधान के लिए संस्थागत क्षमता के निर्माण में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। चलिए तो जानते हैं एम एस स्वामीनाथन के बारे में। एम एस स्वामीनाथन के बारे में कि इनका क्या इम्पोर्टेंस है और इनके बारे में जानते हैं कि इनका क्या आ, योगदान रहा है। तो इसमें आता है सबसे पहले कि एम एस स्वामीनाथन के बारे में कि वह पादप आनुवांशिकीविद थे। उन्हें भारत की हरित क्रांति का जनक और हरित क्रांति का प्रमुख वास्तुकार माना जाता है और उन्हें किसान वैज्ञानिक भी कहा जाता है। तो एम एस स्वामीनाथन को किसान विज्ञान भी कहा जाता है, वैज्ञानिक भी कहा जाता है, हरित क्रांति का जनक कहा जाता है और हरित क्रांति का प्रमुख वास्तुकार भी इनको कहा जाता है, जिनका हाल ही में निधन हुआ है और इनका पूरा नाम क्या है? मनकोम्बो संबा सिवन स्वामीनाथन। फिर आता है कि भारत की हरित क्रांति के नेतृत्व करने के लिए उन्होंने उन्नीस सौ सतासी में पहला विश्व खाद्य पुरस्कार दिया गया था और उन्हें पद्म विभूषण, रमन मैग्सेसे पुरस्कार सहित कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है। चलिए तो जानते हैं इनके योगदान के बारे में। इनके योगदान में पहले नंबर पे तो आता है कि उनकी आनुवांशिक शोध के संदर्भ में पहला आता है। उन्होंने ब्रीडिंग कार्यक्रमों के तहत फसल की ऐसी किस्म विकसित करने का शोध किया जो न केवल अधिक उपज देने वाली बल्कि कीट और रोग प्रतिरोधी भी हो। उनके शोध से फसल की कई नई किस्मों का विकास संभव हुआ है जो भारतीय जलवायु और कृषि पारिस्थितिकियों के अधिक अनुकूल हो। धान की किस्मों के बारे में, धान की किस्मों के बारे में उन्होंने उड़ीसा के कटक स्थित केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान में श्री स्वामीनाथन में इंडिका जपोनिका राइस हाइब्रिडाइजेशन प्रोग्राम से जुड़े शोधों में अपना योगदान दिया हुआ है। इस प्रोग्राम के तहत उन्होंने उर्वरकों में कुशल योगदान, अधिक उपज वाली और छोटे कद वाली धान की किस्मों को विकसित करने पर भी शोध किया, जिनका उद्देश्य स्थानीय रूप से उपलब्ध अधिक ऊंचाई वाली, कम उपज वाली धान की किस्मों की खेती की जगह इन नई किस्मों की खेती को बढ़ावा देना था। फिर आता है कि इस शोध कार्यक्रम में परिणामस्वरूप ए डी टी ट्वेंटी सेवन और राशि जैसी कई विकसित किस्में विकसित की गई। इस परियोजना के तहत विकसित किस्मों में भारत ने हरित क्रांति के लोगों में प्रत्यक्ष योगदान दिया हुआ है। उनके मार्गदर्शन में वैज्ञानिकों ने जीनोम अनुक्रमण के जरिए लवणता को सहने में सक्षम एविसीनिया मरीना नामक एक मैंग्रोव प्रजाति के जीन का पता लगाया और आनुवांशिक संशोधनों की सहायता से धान में इस जीन को सफलतापूर्वक शामिल करके लवणीय दशाओं में भी उगने में सक्षम धान की किस्में तैयार की जा सकेगी। उन्होंने राइस ब्रीडिंग प्रोग्राम को आरंभ किया है। इसके तहत बासमती चावल की किस्मों में ऐसे गुण स्थानांतरित किए गए हैं जिसमें धान की बालियों की लदे तने नीचे झुककर जमीन पर ना गिरे और इस प्रोग्राम के परिणाम स्वरूप हमें पूसा बासमती किस्म प्राप्त हुई है। तो यह धान की किस्मों के संदर्भ में उनके योगदान को आता है। फिर आता है गेहूं की किस्म के संदर्भ में उनका योगदान कि स्वामीनाथन के बाद में अपना ध्यान धान की किस्मों के विकास से हटाकर गेहूं की किस्मों के विकास पर केंद्रित किया है। उस समय गेहूं की सभी स्थानीय किस्में लंबे तने वाली होती थी। ये लंबे तने दानों से भरी बालियों के भार के कारण झुक जाते थे और यहाँ जमीन पर गिर जाते थे। तो ये गेहूं की किस्म के संदर्भ में है। उसके संदर्भ में देखा गया कि उन्होंने उस समय जो उगाई जाने वाली किसी भी किस्म में कोई ऐसा जीन उपलब्ध नहीं था जिसमें उपज के कम किए गई फसलों की ऊंचाई को कम रखा जा सके। नॉर्मन बोरलॉग ने नोरिन जीन युक्त मैक्सिकन गेहूं की नई और बौनी किस्में विकसित की थी। नॉर्मन बोरलॉग जो थे वे अमेरिकी कृषि वैज्ञानिक थे। वे अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान के भी वैज्ञानिक थे और स्वामीनाथन ने मैक्सिकन गेहूं की इस बौनी किस्म की क्षमता को पहचाना और रोग प्रतिरोधी और अधिक उपज देने वाली किस्म थी। डॉक्टर स्वामीनाथन की बोरलॉग मदद से ने बोरलॉग की मदद से गेहूं की इन किस्मों को अतिरिक्त शोध के बाद सोनालिका और कल्याण सोना जैसी किस्मों को भी विकसित किया। तो इनके संदर्भ में अभी तक हमने देखा इन्होंने आनुवांशिक शोध में इनका योगदान रहा, धान की किस्मों में, गेहूं की किस्मों में। फिर आता है आलू की संकर किस्मों में इनका योगदान। आलू की संकर किस्मों में उन्होंने शीत प्रतिरोधी किस्म अलास्का फ्रॉस्टोलेस विकसित की हुई थी। पादप किस्म की सहभागी विकास, जिसमें उसमें पादप किस्म के सहभागी विकास को बढ़ावा दिया। इसके तहत किसानों को स्थानीय परिस्थितियों के अनुकूल नई किस्मों को विकसित करने के लिए सहायता दी जाती है। फिर आता है आर्थिकी पारिस्थितिकी में योगदान के बारे में इनका, इनके इसके संदर्भ में योगदान रहा कि कृषि में सदाबहार क्रांति रूपी आंदोलन का नेतृत्व करने के कारण उन्हें एन यू एन ई पी ने आर्थिक पारिस्थितिकी के जनक के रूप में भी सम्मानित किया। सदाबहार क्रांति के संदर्भ में देखा जाए तो उन्होंने अपने प्रयासों के माध्यम से सदाबहार क्रांति को लाने पर केंद्रित किया और इस क्रांति का उन्होंने पारिस्थितिकी को नुकसान पहुंचाए बिना हमेशा के लिए उत्पादकता में सुधार के रूप में परिभाषित किया। इसका तरीका यह कृषि की अलग अलग पद्धतियों पर उचित मिश्रण पर आधारित होता है। इस पद्धतियों में जैविक कृषि, हरित कृषि, पर्यावरण अनुकूलन कृषि, प्रभावी जीव सूक्ष्म जीवों पर आधारित कृषि इसमें शामिल है। उन्होंने पारिस्थितिकी रूप में संधारणीय कृषि प्रौद्योगिकी को सहज रूप से उपलब्ध कराने के लिए डू इकोलॉजी तरीकों की वकालत की और उन्हें कृषि गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में संरक्षण और विकास के संतुलन बनाने के लिए फोर सी का प्रस्ताव दिया। फोर सी के अंतर्गत पहला सी आता है कंजर्वेशन, जिसे संरक्षण कहा गया। सी दूसरा सी आता है कल्टीवेशन, जिसे खेती, और तीसरा सी आता है कंजप्शन, उपभोग, और चौथा सी आता है कॉमर्शलाइजेशन के व्यवसायीकरण। तो उन्होंने फोर सी को प्रोत्साहन दिया। फिर आता है कि प्रो प्रौद्योगिकी को अपनाने के संदर्भ में, प्रौद्योगिकी को अपनाने के संदर्भ में उन्होंने हमेशा अग्रणी प्रौद्योगिकियों का उपयोग करने और पारिस्थितिकी संरक्षण में हमारी समृद्ध विरासत के साथ उन्होंने मिलाने की वकालत की। उन्होंने एक नई तरीकों से संधारणीय कृषि और ग्रामीण विकास को बढ़ावा दिया और इन तरीकों में शामिल है पर्यावरण हितैषी प्रौद्योगिकी आधारित जैव ग्राम, आधुनिक सूचना एवं संचार आधारित ग्राम केंद्रों का विकास करना। अब आता है कि एम एस स्वामीनाथन की नीतिगत और संस्थागत योगदान तथा वर्तमान की प्रासंगिकताओं के बारे में जानते हैं।
जिसमें पहला आता है उनके बारे में राष्ट्रीय किसान आयोग के संदर्भ में। राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन श्री एम एस स्वामीनाथन की अध्यक्षता में किया गया था। इनकी सिफारिशों में एनसीएफ की सिफारिशें थी कि इनमें एक कानून होगा, मतलब कि इनमें एक न्यूनतम समर्थन मूल्य के उत्पादन की भारत औसत लागत में कम से कम पचास परसेंट होनी चाहिए। एनसीएफ ने ग्राम ज्ञान केंद्रों के गठन, संरक्षण खेती को बढ़ावा देना, मृदा परीक्षण प्रयोगशालाओं की स्थापना करना, ऋण प्रणाली और सार्वजनिक वितरण प्रणाली के विस्तार की भी सिफारिश की हुई थी। M S Swaminathan research foundation के बारे में इन्होंने उन्होंने विश्व खाद्य पुरस्कार को धन प्राप्ति में उन्नीस सौ अट्ठासी में चेन्नई में एक अनुसंधान केंद्र की स्थापना की और इस केंद्र को M S Swaminathan research foundation के नाम से जाना गया। पौधों की किस्मों के संरक्षण के बारे में इसमें उन्होंने पौधों या पौधा किस्म के कृषि अधिकार संरक्षण अधिनियम 2001 को तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और भारत ने यह कानून ट्रिप्स समझौते के तहत पौधों की किस्मों को सुरक्षा प्रदान करने के अपने दायित्वों के तहत बनाया गया था। इसके संदर्भ में अब आता है खाद्य सुरक्षा के संदर्भ में। खाद्य सुरक्षा के संदर्भ में उन्होंने खेती के साथ पोषण को एकीकृत करने के दो कदम उठाए, जिसमें पहला आता है बायोफर्टिलाइज पौधों का एक अनुवांशिक उद्यान स्थापित करना, जिसमें ये उद्यान किसानों को ऐसे पौधों से परिचित कराने के लिए स्थापित किए जाने थे जो पौधों को आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्व या प्रोटीन प्राप्त कर सकते थे। फिर आता है कम्युनिटी हंगर फाइटर्स तैयार करना, कि ये फाइटर्स अपने क्षेत्र के कुपोषण से संबंधित समस्याओं और तथा उन्हें दूर करने के तरीकों में अच्छी तरह से परिचित हो गए। तो इनके संदर्भ में इन्हें नीतिगत और संस्थागत योगदान के संदर्भ में है, जिनकी अभी वर्तमान में प्रासंगिकता है, जिसमें राष्ट्रीय किसान आयोग आता है। फिर दूसरा आता है इसके संदर्भ में स्वामीनाथन रिसर्च फाउंडेशन, पौधों की किस्मों का संरक्षण और खाद्य सुरक्षा के संदर्भ में। अब आता है इसके संदर्भ में आपदा प्रबंधन के संदर्भ में कि आपदा प्रबंधन में आता है कि उन्होंने सूखा से संबंधित कोड, बाढ़ से संबंधित कोड और अच्छे मौसम से संबंधित कोड की अवधारणाओं को अपनाने की वकालत की और एक कोड सूखा, बाढ़, प्रतिकूल मौसम की स्थिति में किए जाने वाले उपायों का वर्णन करता है। फिर आता है अनुसंधान संस्थान के संदर्भ में कि उन्होंने कई संस्थानों की स्थापना की मदद की, जिन संस्थानों में निम्नलिखित संस्थान शामिल हैं। इसमें पहला आता है हर्दसुख से उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के लिए अंतर्राष्ट्रीय फसल अनुसंधान संस्थान पटानचेरू हैदराबाद के निकट स्थित है। दूसरा आता है international board for plant genetics resources Rome में स्थित है, जिसे अब बायोडाइवर्सिटी इंटरनेशनल के रूप में जाना जाता है। फिर आता है international council for research on agro forestry Nairobi में है और international centre for genetic engineering and biotechnology New Delhi में स्थित है। तो ये प्रमुख रिसर्च संस्थान रहे जिनके इन लोग ने के द्वारा मदद की गई, स्थापना में मदद की गई। अब आता है पंचवर्षीय योजनाओं के संदर्भ में। पंचवर्षीय योजनाओं के संदर्भ में देखा जाए कि पंचवर्षीय योजना के संदर्भ में आता है इनके बारे में कि इन्होंने छठी पंचवर्षीय योजना जो कि उन्नीस सौ अस्सी पचासी के संदर्भ में रही, इस योजना के द्वारा इनसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस परियोजना में पहली बार दो नए अध्याय जोड़े गए, जिसमें एक अध्याय महिला एवं विकास का और दूसरा अध्याय पर्यावरण एवं विकास का इसके अंतर्गत जोड़ा गया। यूएन मिलेनियम प्रोजेक्ट के बारे में उन्होंने संयुक्त राष्ट्र मिलेनियम प्रोजेक्ट की सह अध्यक्षता भी की और इस प्रोजेक्ट ने 2005 में शुरुआत में गरीबी, भुखमरी, बीमारी, निरक्षरता, पर्यावरणीय क्षरण और महिलाओं के प्रति भेदभाव को कम करने और स्पष्ट लक्ष्य तथा एक व्यवहारिक योजना विकसित की हुई थी। इन लक्ष्यों को आने वाले दशक में प्राप्त किया जाना था। तो ये इनके प्रमुख योगदान रहे कि इसके संदर्भ में। अब आता है इसे निष्कर्ष के तौर पर देखा जाए तो इन्होंने एम एस स्वामीनाथन ने आजीवन किसानों के हितों की वकालत करते रहे और उन्होंने सुनिश्चित किया कि कृषि से जुड़े वैचारिक वैज्ञानिक नवाचार का लाभ जमीनी स्तर तक पहुंचे, जिससे आने वाली पीढ़ियों के विकास, संधारणीयता और समृद्धि को बढ़ावा मिल सके। भारतीय कृषि के लिए उनके विचार, अनुसंधान और पद्धति अभी भी नीति निर्माताओं को एक मजबूत, आत्मनिर्भर और वैज्ञानिक कृषि पारिस्थितिकी तंत्र के विकास का मार्गदर्शन प्रदान करती है, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के बारे में। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद जो है, इसके बारे में जान लेते हैं कि यह क्या है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। यह कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत आता है और इसकी उत्पत्ति इससे पहले इंपीरियल कृषि अनुसंधान परिषद के नाम से जाना जाता है और इसे रॉयल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर की रिपोर्ट के आधार पर उन्नीस सौ उनतीस में स्थापित किया गया था। इसे सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत पंजीकृत के रूप में स्थापित किया गया और यह कृषि अनुसंधान एवं शिक्षा विभाग के तहत एक स्वायत्त संगठन है। इसका कार्य जो होता है यह पूरे देश में बागवानी, मत्स्य पालन, पशु विज्ञान सहित कृषि क्षेत्रों में अनुसंधान और शिक्षा के समन्वय, मार्गदर्शन और प्रबंधन के लिए सर्वोच्च निकाय के रूप में कार्य करना है। इसके अंतर्गत महत्वपूर्ण जानकारियों के बारे में जानें तो यह देश भर में फैले वन थर्टीन आई सी ए आर संस्थानों और चौहत्तर कृषि विश्वविद्यालयों के साथ यह दुनिया की सबसे बड़ी राष्ट्रीय कृषि प्रणालियों में से एक है। अब आता है कि हाल ही में हाल ही में नई दिल्ली में एक अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान के अनुसंधान सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन की जो थीम थी वह अनुसंधान से प्रभाव तक न्यायसंगत और अनुकूल, न्यायसंगत और अनुकूली कृषि और खाद्य प्रणालियों की ओर होना है। सम्मेलन का आयोजन आई सी ए आर, आई सी ए आर और C G A R gender impact platform को संयुक्त रूप से किया गया था तथा यह बेहतर और अनुकूल कृषि खाद्य प्रणालियों में आई सी ए आर की भूमिका का होना है। इसके अंतर्गत पहली आती है फसल की किस्मों के बारे में। फसल की किस्मों में आई सी ए आर ने अधिक उपज देने वाली अलग अलग फसलों की नई किस्मों को विकसित करके हरित क्रांति के लाने में अग्रणी भूमिका निभाई, जिसमें से कुछ निम्नलिखित है। जिसमें पहला आता है जिसमें धान की खेती के बारे में। धान की किस्में जैसे जया, जया, स्वर्णा, पूसा, बासमती इलेवन ट्वेंटी वन आती हैं। मतलब एक एक दो दो वन टू वन आदि आती हैं। फिर आता है जया किस्म के बारे में। भारत में जानी, जारी की गई खाद्य की पहली संकर किस्म है पूसा बासमती इलेवन ट्वेंटी वन। इसे विश्व की धान की सभी किस्मों में सबसे लंबा दाना निकलता है, अर्थात चावल की, अर्थात चावल का जो दाना होता है वह लंबा निकलता है, इसके संदर्भ में है। अब आता है गेहूं की किस्मों में आती है H D two nine six seven, D V W one eight seven, H D three zero eight six आते हैं। फसलों की किस्म, फलों की किस्में जिसमें आम्रपाली, भगवा, अनार आदि इसके अंतर्गत आते हैं। अब आता है बीज कार्यक्रम के बारे में। आईसीआर ने बीजों की सेफ्टी डुप्लीकेट के रूप में सुरक्षित रखने के लिए स्वालबार्ड ग्लोबल सीड वॉल्ट की में जमा किया हुआ था। सेफ्टी डुप्लीकेट में किसी सामग्री का डुप्लीकेट और उससे संबंधित जानकारी दोनों शामिल होते हैं। जीनोमिक्स के बारे में आईसीएआर ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय जीन बैंक स्थापित करने में मदद की हुई थी, जो कि विश्व का दूसरा सबसे बड़ा जीन बैंक है। इसमें चार दशमलव बावन लाख से अधिक देशी और विदेशी प्रजातियों की किस्मों के संरक्षित करने की सुविधा मौजूद है। साथ ही इस जीन में एक बड़ा क्रायो प्रिजर्वेशन बैंक भी है। आईसीएआर के वैश्विक स्तर पर धान, गेहूं, टमाटर और आलू के जीनोम अनुक्रमण में भागीदारी की है। इसके अतिरिक्त इसने अपने स्तर पर अरहर, जूट, आम, मछलियों के जीनोम को भी अनुक्रमित किया हुआ है। अब आता है एकीकृत कृषि के बारे में कि आईसीएआर एकीकृत कृषि प्रणाली को बढ़ावा दिया है। इससे अवशिष्ट पुनर्चक्रण, जलवायु अनुकूलन, जोखिम न्यूनीकरण की मदद मिली हुई है तथा इसमें कृषि बागवानी के संदर्भ में एग्री सिल्वी, सिल्वी पास्टोरल प्रणालियों को बढ़ावा देने के लिए कृषि वानिकी के मॉडल्स विकसित किए गए हैं। इससे किसानों की आय में वृद्धि की जा सकेगी। एग्री सिल्वी के तहत वानिकी और खाद्य फसलों की खेती वृक्षों के बीच उपलब्ध स्थान पर चारा या फसलें उगाई जाती हैं। सिल्वी पास्टोरल के बारे में इसके तहत एक ही भूमि पर वानिकी के साथ साथ पशुधन के लिए चारा भी उगाया जाता है और इसे क्षेत्रीय स्तर पर संतति परीक्षण और चयन के लिए स्वदेशी नस्ल के मवेशियों को उत्पादकता में सुधार करने में सहायता प्रदान की है। इस तरह के स्वदेशी नस्लों में साहीवाल गाय, थार पारकर बैल, गिर नस्ल की गाय, बन्नी भैंस और कांकरेज गाय भी शामिल है। सी ए आर आई एक निर्भीक कड़कनाथ, अंकलेश्वर जैसी देसी कुक्कुट प्रजातियों की उत्पादकता की वृद्धि के कारण कुक्कुट पालन को भी बढ़ावा दिया गया है। तो एकीकृत कृषि के संदर्भ में अब आता है स्वास्थ्य के क्षेत्र में देखा जाए तो यह आई सी ए आर के द्वारा टीकों और नैदानिक सुविधाओं का विकास किया है। इसमें पशुधन के स्वास्थ्य और प्रबंधन में सुधार और उनकी उत्पादकता में वृद्धि हुई है। इनसे देश में कई सारे पशु रोगों के उन्मूलन में योगदान दिया है और इन रोगों में आते हैं रिंडरपेस्ट, संक्रामक bovine pleura pneumonia, African horse sickness और डोरेन आता है। अब आता है कि जलवायु स्मार्ट कृषि में योगदान के बारे में। ये वर्षा जल संचयन, सामुदायिक तालाबों, हाइड्रोपोनिक्स कृषि पद्धति तथा फसलों की जलवायु अनुक्रम किस्मों की सहायता से बढ़ावा देना है और फसलों की जलवायु अनुकूलन अनुकूल किस्मों में Rati M L three M L three six five, अरहर B R G one, B R G two, B R G five आदि इसके अंतर्गत शामिल हैं। फिर आता है जैव प्रौद्योगिकी समाधान के बारे में। आई सी ए आर के द्वारा कुपोषण की समस्या से निपटने के लिए फसल बायोफोर्टिफिकेशन का कार्य शुरू हो गया है। बायोफोर्टिफिकेशन फसलों में सोलापुर लाल बायो फोर्टिफाइड अनार की एक पहली किस्म, मूंगफली गिरनार फोर और one five, Pusa double zero, mustard thirty one आदि शामिल है। Pusa double zero, mustard thirty one canola गुणवत्ता वाली सरसों की पहली भारतीय किस्म है। कृषि अपशिष्ट या पराली जलाने की समस्या को कम करने के लिए कृषि फसल अवशेष के स्वावस्थानीय या इन सीटू और बाह्य स्थानीय अपघटन हेतु पूसा डी कंपोजर विकसित किया गया है। भारत ने दुनिया की पहली क्लोन भैंस विकसित की हुई है और वह भारत में पहली इन विट्रो फर्टिलाइजेशन तकनीक से भैंस के बच्चे का जन्म करवाया। इसका नाम प्रथम रखा गया है। अब आता है नीली क्रांति में योगदान के बारे में। इसमें केज कल्चर को बढ़ावा दिया गया है, जिसमें प्रति इकाई उत्पादकता में वृद्धि हुई है। केज कल्चर वस्तुतः कम जगह में अधिक मात्रा में मत्स्य पालन की एक तकनीक होती है। अब आता है इसके संदर्भ में और भी पॉइंट आते हैं कि आई सी ए आर ने तटीय पारिस्थितिकी तंत्र में निगरानी के लिए इकोसिस्टम हेल्थ इंडेक्स विकसित किया है। इसने समुद्री प्रदूषण के प्रभावों को कम करने बायोफेस तकनीक को अपनाया है। इसके अलावा आई सी ए आर आक्रामक विदेशी प्रजातियों की जल्द पहचान करने में जागरूकता अभियान चलाता है। आई सी ए आर सभी हिमालयी राज्यों में ठंडे पानी के मत्स्य पालन के विकास में दिशा में कार्य कर रहा है। अब आता है कृषि के यंत्रीकरण में योगदान के बारे में कि इसने millets mill, drone remote sensing, mulching sheet बिछाने की मशीन जैसे कृषि संबंधी इंजीनियरिंग प्रौद्योगिकियों को भी विकास किया हुआ है। अब आता है अंतर्राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान सलाहकार समूह के बारे में। इस सलाहकार समूह की जो स्थापना है वह वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में की गई थी। यह दानदाताओं की एक ऐसी रणनीतिक साझेदारी होती है जो पंद्रह अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्रों का समर्थन करती है। यह सरकार नागरिक समाज संगठनों, निजी व्यवसायों का सहयोग के लिए कार्य करती है। सी जी आई ए आर एक वैश्विक अनुसंधान साझेदारी है जिसका मुख्य उद्देश्य खाद्य सुरक्षित भविष्य सुनिश्चित करना है और यह जलवायु संकट की स्थिति में भोजन, जल प्रणालियों का पुनरुद्धार करने के प्रति समर्पित है। यह पांच प्रभाव क्षेत्रों पर अपना ध्यान केंद्रित करती है, जिसके अंतर्गत पहला आता है पोषण, स्वास्थ्य और खाद्य सुरक्षा, दूसरा आता है गरीबी उन्मूलन, आजीविका नौकरियां, तीसरा आता है लैंगिक असमान लैंगिक समानता, युवा और सामाजिक समावेशन, फिर पांचवा चौथा आता है जलवायु अनुकूलन एवं शमन, फिर इसके बाद नेक्स्ट आता है पर्यावरण की स्थिति और जैव विविधता। तो इसके संदर्भ में इसके पांच प्रमुख क्षेत्र आते हैं। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक के अंतर्गत आता है राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के बारे में। हाल ही में भारतीय सरकार ने तेलंगाना में राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड का गठन किया हुआ है।
अब जानते हैं राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के बारे में। हल्दी बोर्ड का उद्देश्य जो होता है वह नए उत्पादों, मूल्यवर्धन को बढ़ावा देकर घरेलू अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में हल्दी की मांग को पैदा करना है। हल्दी और हल्दी से संबंधित उत्पादों के निर्यात के लिए अवसंरचना और लॉजिस्टिक का निर्माण करना और उन्हें बेहतर बनाना है। हल्दी की आपूर्ति श्रृंखला में गुणवत्ता सुनिश्चित करना, सुरक्षा मानकों का निर्धारण करना है। हल्दी के प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष उपयोग से संबंधित पारंपरिक ज्ञान को लिखित प्रमाण तैयार करना। हल्दी के औषधीय गुण, स्वास्थ्य और आरोग्य को बढ़ावा देने, गुणों का अध्ययन करने, नैदानिक परीक्षण और अनुसंधान को प्रोत्साहित करना होता है। अब आता है राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की संरचना के बारे में। इसका अध्यक्ष केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त होता है। चार सदस्य में वाणिज्य, कृषि, आयुष मंत्रालय और औषध विभाग की प्रतिनिधित्व करने के लिए चार सदस्य होते हैं। आठ अन्य सदस्य में आते हैं हल्दी की मूल्य श्रृंखला से जुड़े व्यक्ति और यह बोर्ड के वाणिज्य मंत्रालय के अधीन काम करता है। आता है अब भारत में हल्दी के बारे में। भारत हल्दी का सबसे बड़ा उत्पादक, उपभोक्ता और निर्यातक देश भी है। फिर आता है कि हल्दी से संबंधित कुछ तथ्यों के बारे में आता है, तो जिसमें पहला आता है कि यह अदरक कुल से संबंधित एक उष्णकटिबंधीय पौधा है जिसका तापमान 20 से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच तापमान रहता है। इसमें वर्षा 1500 मिलीमीटर या इससे अधिक वार्षिक वर्षा अच्छी होती है। इसकी मृदा जो है वह अच्छी जल निकासी वाली लाल दोमट मृदा की आवश्यकता होती है। इसका अवधि रोपण 9 से 10 महीने के बाद प्रकंद या हल्दी की प्राप्ति होती है। फिर इसके बाद आता है कि इसमें करक्यूमिन नामक एक प्राकृतिक सक्रिय घटक मौजूद होता है जिसके कारण हल्दी का रंग पीला होता है। इससे एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण दोनों मौजूद होते हैं। कृषि के बारे में कि भारत ने कृषि में लगभग तीन दशमलव चौबीस लाख हेक्टेयर भूमि पर हल्दी की खेती की जाती है, जो कि प्रतिवर्ष ग्यारह दशमलव इकसठ लाख टन हल्दी का उत्पादन होता है, जो कि वैश्विक हल्दी के उत्पादन में उनकी हिस्सेदारी पचहत्तर परसेंट से अधिक होती है। भारत में हल्दी की तीस किस्मों से अधिक किस्में उगाई जाती हैं, जिसमें सबसे बड़ी हल्दी के उत्पादक राज्य महाराष्ट्र, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु आते हैं। भारत का हल्दी का निर्यात मुख्य रूप से बांग्लादेश, संयुक्त अरब अमीरात, यूएसए और मलेशिया को किया जाता है, जिसका निर्यात मूल्य 2030 तक एक बिलियन डॉलर पहुंचने का उम्मीद है। अब आता है इसको निष्कर्ष के तौर पर जाने कि हल्दी के लिए एक अलग बोर्ड की स्थापना से भारत में हल्दी की खेती करने वाले किसानों की एक दशक पुरानी मांग पूरी होगी। इससे भारत को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में हल्दी के निर्यात में अपना प्रभुत्व स्थापित करने में मदद मिलेगी, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है आपका नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें आते हैं नोबेल पुरस्कार 2023 के बारे में। हाल ही में 2023 के नोबेल पुरस्कार के विजेताओं की घोषणा की गई है, जिसके अंतर्गत सबसे पहले तो जानते हैं नोबेल पुरस्कार के बारे में और नोबेल पुरस्कार किन क्षेत्रों में दिया जाता है, फिर नोबेल पुरस्कार 2023 में किस किस को दिया गया और पहले जो नोबेल पुरस्कार विजेता रहे हैं उन सब के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले तो देखते हैं कि नोबेल पुरस्कार होते क्या है।
नोबेल पुरस्कार एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है। इसका प्रशासन स्टॉकहोम, स्वीडन में स्थित नोबेल फाउंडेशन करता है। ये पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल की वसीयत, जो कि अठारह सौ पंचानवे में द्वारा स्थापित किए गई थी, और नो, अल्फ्रेड नोबेल जो कि एक स्वीडिश नागरिक थे जिन्होंने एक आविष्कारक और उद्यमी भी थे। अल्फ्रेड नोबेल को डायनामाइट ब्लास्टिंग कैंप, धुआं रहित बारूद के आविष्कारक के रूप में जाना जाता है। अब आता है पुरस्कार की श्रेणियों के बारे में जानते हैं कि इसे पहली बार 1901 में में इसकी पहली बार इसकी घोषणा की गई थी। इसे प्रतिवर्ष छह क्षेत्रों जिसमें भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, साहित्य, शांति और अर्थशास्त्र के लिए दिया जाता है। यह पुरस्कार उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने पिछले वर्ष के दौरान मानव जाति के सर्वाधिक कल्याण में योगदान दिया और अल्फ्रेड नोबेल द्वारा विरासत में छोड़ी गई संपत्ति के पुरस्कार की राशि इसमें वितरित की जाती है। गौरतलब है कि अर्थशास्त्र का Nobel prize royal bank Sweden ने उन्नीस सौ अड़सठ में स्थापित किया था और इसे पहली बार 1969 में दिया गया था। फिर आता है इसके बारे में कि पुरस्कार के तौर पर विजेताओं को क्या मिलता है, इसके बारे में जानते हैं, जिसमें आता है कि एक नोबेल डिप्लोमा, जिसमें प्रत्येक डिप्लोमा पर एक अनूठी कलाकृति होती है। नोबेल पदक पुरस्कार राशि में इसे आमतौर पर ग्यारह मिलियन स्वीडिश क्रोनर की धनराशि प्रदान की गई है। यह धनराशि प्राप्त करने के लिए विजेताओं को व्याख्यान देना होता है। फिर आता है कौन सी संस्थाएं पुरस्कार देती हैं, जिसमें भौतिकी, रसायन विज्ञान और शास्त्र के नोबेल पुरस्कार royal Swedish academy of sciences प्रदान करती है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार स्वीडिश एकेडमी स्टॉकहोम स्वीडन देती है। चिकित्सा और फिजियोलॉजी का नोबेल पुरस्कार करोलिंस्का इंस्टीट्यूट स्टॉकहोम स्वीडन के द्वारा दिया जाता है। फिर आता है प्रत्येक श्रेणी के लिए पात्र उम्मीदवारों का चयन और नोबेल शांति पुरस्कार का विजेता नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी करती है। नोबेल पुरस्कार विजेताओं को लोरियंट कहा जाता है और यह शब्दावली प्राचीन यूनान में प्रतिस्पर्धा के विजेताओं को दी जाने वाली लॉरेन रीत से प्रेरित है। एक वर्ष में प्रत्येक पुरस्कार श्रेणी में एक से अधिक लेकिन अधिकतम तीन विजेता हो सकते हैं। नोबेल समिति के बारे में यह विजेताओं के चयन के में शामिल जजों को पचास वर्ष तक निर्णय लेकर सार्वजनिक विचार विमर्श की मनाही होती है। नोबेल रसायन विज्ञान, भौतिकी, चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार पर एक डॉक्यूमेंट की विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के खंड में पहले से ही बताया जा चुका है। अब आता है इसके बारे में, इसमें देखते हैं सबसे पहले तो कि भारत में नोबेल पुरस्कार विजेताओं के बारे में जानते हैं, जिसमें पहले नंबर पर आते हैं रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में, जिन्हें साहित्य का नोबेल प्राइज 1913 में दिया गया था और यह पुरस्कार उनके अत्यधिक संवेदनशील, नवीन और सुंदर लेखन के लिए दिया जाता है और उन्होंने लेखन शैली के उत्कृष्ट कौशल के भी काव्य की रचना की हुई थी। फिर आते हैं C V Raman. C V Raman को 1930 में यह पुरस्कार प्रकाश के प्रकीर्णन में शोध कार्य और रमन प्रभाव की खोज के लिए दिया गया। फिर आता है नेक्स्ट हरगोविंद खुराना, जिन्हें फिजियोलॉजी या चिकित्सा का नोबेल प्राइज उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया, प्रोटीन संस्करण में आनुवांशिक कोड और कार्य की व्याख्या करने के लिए। फिर आता है मदर टेरेसा, शांति का नोबेल प्राइज 1979 में पीड़ित मानव समुदायों की सहायता के लिए दिया गया। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर भौतिकी का नोबेल प्राइज 1983 में तारों की संरचना और विकास हेतु महत्वपूर्ण भौतिक प्रक्रियाओं के अध्ययन के लिए दिया गया। अमर्त्य सेन को एयर अर्थशास्त्र का नोबेल मेमोरियल पुरस्कार 1998 में दिया गया। फिर आता है वैकुंठ रमन रामकृष्णन को रसायन का नोबेल पुरस्कार 2009 में दिया गया। फिर आते हैं कैलाश सत्यार्थी, जिन्हें 2014 में नोबेल प्राइज दिया गया, जो कि बच्चों एवं युवाओं के शोषण के खिलाफ सभी बच्चों के शिक्षा के अधिकार हेतु संघर्ष के लिए। फिर आता है अभिजीत बनर्जी, जिन्हें अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज 2019 में दिया गया और दुनिया भर में गरीबी दूर करने के लिए एक्सपेरिमेंटल अप्रोच अपनाने हेतु यह पुरस्कार पांच भारतीयों को दिया गया, जिसमें से चार भारतीय मूल के भारतीय रहे हैं। अब आता है, अब हम जानते हैं इसके बारे में अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार के बारे में, जिसमें श्रम बल की महिलाओं के बारे में जानते हैं कि यह किसके संदर्भ में दिया गया। इसमें आता है कि अल्फ्रेड रोमल नोबेल की स्मृति में अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज दिया गया, जिसमें स्वेरिजेस रिक्सबैंक पुरस्कार 2023 दिया गया। क्लाउडिया गोल्डिन की देने की घोषणा की गई। गोल्डिन का यह पुरस्कार श्रम बाजार में महिलाओं की भागीदारी के आउटकम्स के बारे में हमारी समझ को बढ़ावा देने के लिए किया गया है। अन्य संबंधित तथ्यों में आता है कि पिछली सदी में उच्च आय वाले कई देशों में वैतनिक कार्यों में महिलाओं का अनुपात बढ़कर तीन गुना हो गया है। यह आधुनिक समय में श्रम बाजार में हुए सबसे बड़े सामाजिक और आर्थिक बदलावों में से एक है। हालांकि लैंगिक स्तर पर असमानता की समस्या अभी भी मौजूद है। क्लाउडिया गोल्डिन के शोध ने हमें श्रम बाजार में महिलाओं की ऐतिहासिक और समकालीन भूमिकाओं के बारे में नई और कई जगह आश्चर्यजनक समझ भी प्रदान की हुई है। अब आता है कि इसमें श्रम लैंगिक भेदभाव को कम करने की आखिर आवश्यकता क्यों है। इसके संदर्भ में देखें कि समाज में संसाधनों का सर्वाधिक कुशल उपयोग सुनिश्चित होता है, आर्थिक दक्षता में सुधार होता है, श्रम उत्पादकता में सुधार होता है, आय के स्तर में वृद्धि और गरीबी में कमी होती है और एसडीजी की प्राप्ति में सहायता मिलती है। तो इसके संदर्भ में इसकी आवश्यकता होती है। अब आता है कि लैंगिक असमानता की स्थिति के बारे में। लैंगिक असमानता की स्थिति में देखा जाए वैश्विक स्थिति, जिसमें विश्व स्तर पर लगभग 50% महिलाएं वेतनिक रोजगार हैं, जबकि पुरुषों के मामले में यही अनुपात 80% रहा है। दक्षिण एशिया में केवल 25% महिलाएं ही श्रम बाजार का हिस्सा रही हैं। भारत में स्थिति इनकी, भारत में 2022 के लिए महिलाओं की श्रम बल भागीदारी 24% और पुरुषों की श्रम बल भागीदारी 73.6% थी। वर्ष 2021 में भारत में महिलाओं की सुबेद रोजगार दर 77.3% और पुरुषों के बहत्तर दशमलव नौ प्रतिशत थी। सुभेद्य रोजगार स्वरोजगार का एक रूप होता है जिसमें आय कम होती है और रोजगार संरक्षित नहीं होता है। यू आकार का संबंध विकास और महिला श्रम भागीदारी के बीच यू आकार का संबंध होता है। यहाँ विकास से आशय प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद में निम्नलिखित तरीकों से समझा जा सकता है, जिसके अंतर्गत पहला आता है कि निम्न आय वाले देशों में महिलाओं की श्रम बल भागीदारी अधिक होती है और मध्यम आय वाले देशों में भागीदारी कम हो जाती है और उच्च आय वाले देशों में भागीदारी फिर अधिक हो जाती है। आय में अंतर में देखा जाए तो जब महिलाएं काम करती हैं तो वे आमतौर पर कम कमाती हैं। भारत में स्वरोजगार से जुड़े इस कार्यबल में महिलाओं और पुरुषों की आय में भी बहुत अंतर होता है, लेकिन यह रेशियो एक बीच इन पुरुषों महिला भारत में महिलाओं और पुरुषों के बीच आय का अंतर कम होता है, जिसे वर्ष 2017 में पुरुषों ने जितनी आय अर्जित की है उसका 76 परसेंट आय महिलाओं ने अर्जित की और 2004 में इसका अनुपात 70 परसेंट और दो हज़ार इक्कीस बाईस तक यह अनुपात स्थिर बना हुआ था। फिर आता है अवसर के संदर्भ में कि महिलाओं को औपचारिक रोजगार में कार्य करने की संभावना कम होती है, उनके पास व्यवसाय का विस्तार विस्तार करने या करियर में प्रगति का अवसर भी कम होता है। फिर आता है कि महिला श्रम बल भागीदारी को प्रभावित करने वाले कारक के बारे में, जिसके अंतर्गत पहला कारक आता है जिसमें ये यू आकार का पहले नंबर तो ये दिखाया गया है, जो कि ये यू आकार के संदर्भ में है, जिसमें कृषि क्षेत्र, उद्योग, सेवा के संदर्भ में दिखाया गया है, एक रेशियो को दिखाया गया है। अब आता है यू आकार के कर्व में कि पहले यह मान लिया जा गया था कि आर्थिक समृद्धि और वेतन भोगी रोजगार में महिलाओं की संख्या के बीच एक स्पष्टता स्पष्ट सकारात्मकता है। गोल्डन के यू आकार के कर्व ने प्रदर्शित किया है कि श्रम बाजार में महिलाओं की भागीदारी आर्थिक समृद्धि के बीच ऐतिहासिक रूप से कोई सुसंगत संबंध नहीं है। सामाजिक मानदंड में देखा जाए तो कानून और रीति रिवाजों में विवाह के बाद प्रतिबंध के रूप में जाना जाता है। ये अक्सर विवाहित महिलाओं को श्रम की बढ़ती मांग के बावजूद रोजगार में बने रहने से रोकती है। इसके अलावा महिलाएं अक्सर विवाह के बाद लंबे समय तक रोजगार छोड़ देती हैं और इससे शिक्षा और अन्य कौशल से जुड़े इनके चयन का नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। परिणामस्वरूप उन्हें आने वाले समय में नौकरी और करियर भी इनका प्रभावित होता है। तकनीकी नवाचार के संदर्भ में गर्भ निरोधक दवाओं का सेवन बढ़ने से महिलाएं देर से विवाह करने लगी हैं और विवाहित महिलाएं भी बच्चों के जन्म में जल्दबाजी करने से बच रही हैं। इसके चलते उनकी शिक्षा और करियर की संभावना में वृद्धि हुई है। हालांकि यह मतलब कतई नहीं है कि महिला और पुरुषों की आय का अंतर पूरी तरह समाप्त हो गया है। हाँ, इतना जरूर है कि 1970 के दशक के बाद आय का अंतर काफ़ी कम हो गया है। मासिक वेतन प्रणाली में आर्थिक समृद्धि, महिलाओं में शिक्षा के बढ़ते स्तर और वेतनभोगी महिलाओं का अनुपात दोगुना होने के बावजूद 1930 और 1910 के बीच आय का अंतर लगभग एक जैसा ही है। ऐसा आंशिक रूप से पीस वर्क कॉन्ट्रैक्शन और को त्यागने, आधुनिक वेतन प्रणाली को अपनाने का कारण हुआ है।
पीस वर्क कॉन्ट्रैक्ट ने एक कर्मचारी को उनके वर्क परफॉर्मेंस के आधार पर भुगतान किया था, ना कि फिक्स सैलरी देकर किया हुआ था। अब आता है पेरेंटहुड प्रभाव के बारे में कि बच्चों की देखभाल में पुरुषों की तुलना में महिलाएँ अधिक ज़िम्मेदारी उठाती है। इनसे उनके करियर में प्रगति करना और उनकी आय में वृद्धि करना कठिन होता है। मौजूदा दौर में श्रम बाज़ार में कई क्षेत्र कामगारों में यह उपेक्षा की जाती है कि बेरोजगार में निरंतर उपलब्ध रहें और नियोक्ता की उपेक्षाओं, अपेक्षाओं के अनुरूप लचीला बना रहे। गौरतलब है कि बच्चे के जन्म के बाद महिलाओं के लिए ऐसा करना मुश्किल हो जाता है। आगे की राय में देखें तो कार्यबल में लैंगिक असमानता को कम करना है, जिसमें पहला आता है मूल्यांकन के संदर्भ में कि जो जो नीति निर्माता इन असमानताओं को दूर करना चाहते हैं, उन्हें पहले यह समझना होगा कि ये क्यों मौजूद है। आखिर इसके कारण को देखना होगा। फिर आता है सामूहिक कार्यवाही के बारे में कि यह निजी और सार्वजनिक क्षेत्रों की अग्रणी संगठनों द्वारा सामूहिक समन्वित साहसिक कार्यवाही की लैंगिक समानता की दिशा प्रगति को तेज करने में सहायक होगी। निवेश के संदर्भ में कि महिलाओं को सूचना, शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा तक समान पहुँच प्रदान करने तथा निवेश करने में लैंगिक समानता सुनिश्चित करने में काफ़ी मदद मिलती है। जैसे ब्राज़ील ने कोरोना महामारी की शुरुआत में आपातकालीन सहायता नकद अंतरण कार्यक्रम शुरू किया था। इसके तहत महिला प्रधान परिवारों को दोगुना लाभ दिया गया था। इससे गरीबी दर गिरावट आई है। फिर आता है अनुकूल वातावरण, जिसमें संस्थागत बाधाओं को दूर करने के लिए कर प्रणाली, सार्वजनिक व्यय, वित्तीय अवसंरचना विनियमों के साथ साथ श्रम बाज़ार में सुधार करने की आवश्यकता है। और नॉर्वे ने सार्वभौमिक बाल से देखभाल सेवा के विस्तार में माताओं के रोज़गार करने की संभावना में बत्तीस परसेंट की बढ़ोतरी की हुई है। पूर्वाग्रहों और सामाजिक मानदंडों से निपटने के संदर्भ में उसमें हाल ही में आर्थिक सहयोग और विकास संगठनों के अनुसार सामाजिक संस्थाओं ने लैंगिक भेदभाव के विश्व अर्थव्यवस्था में छह ट्रिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है। कम उम्र में विवाह को हतोत्साहित करने, घरेलू हिंसा को अपराध घोषित करने और निर्वाचित महिला प्रतिनिधियों की संख्या में वृद्धि करने और सामाजिक और कानूनी उपायों के ऐसे नुकसानों को कम किया जा सकता है। सूक्ष्म वित्त तक पहुँच के बारे में कि इंटरनेशनल ग्रोथ सेंटर नामक एक परियोजना में पाया गया है कि भारत ने सूक्ष्म वित्त ऋणों की अधिक पहुँच से महिला श्रबाल महिला श्रम बल की भागीदारी में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है और यह वृद्धि वेतन भोगी रोज़गार के बजाय स्वरोजगार की वजह से हुई है। अब आता है इसके संदर्भ में कि भारत में लैंगिक असमानता को कम करने के लिए उठाए गए कदम के बारे में, जिसमें पहला आता है सामाजिक सुरक्षा संहिता 2020 के बारे में। इसके तहत सवैतनिक मातृत्व अवकाश बढ़ाकर जो 26 सप्ताह से कर दिया गया है, साथ ही यह पचास या उससे अधिक कर्मचारियों वाले प्रतिष्ठानों में अनिवार्य क्रेच सुविधा, पर्याप्त सुरक्षा उपायों के साथ रात में पाली में महिला श्रमिकों के कार्यबल की अनुमति देने का प्रावधान किया हुआ है। फिर आता है व्यावसायिक सुरक्षा और स्वास्थ्य कार्यदिशा संहिता 2020 के बारे में, जिसके अंतर्गत ओपन कास्ट खनन सहित भूमि के ऊपर खदान में तथा ज़मीन के नीचे निरंतर निरंतर उपस्थिति अनिवार्य नहीं है। यहाँ तकनीकी और पर्यवेक्षी और प्रबंधकीय कार्यों में महिलाओं को रोजगार दिया जा सकता है। फिर आता है वेतन संहिता 2019 के बारे में, जिसके अंतर्गत किसी प्रतिष्ठान में लैंगिक आधार पर महिला और पुरुष कर्मचारियों के बीच भेदभाव को प्रतिबंधित किया गया है। फिर आता है प्रशिक्षण और कौशल के संदर्भ में, इसमें महिलाओं के लिए औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों, रासायनिक व्यवसायिक शिक्षण संस्थानों और क्षेत्रीय व्यवसायिक प्रशिक्षण संस्थानों के नेटवर्क की सहायता से महिलाओं के प्रशिक्षण प्रदान किया गया है। अब पढ़ते हैं इससे रिलेटेड टॉपिक पूरे फिनिश हो गए हैं। अब आते हैं संक्षिप्त सुर्खियों के बारे में। संक्षिप्त सुर्खियों में पहली सुर्खी आती है आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट के बारे में। आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट जिसकी शुरुआत 2017 में की गई थी, इसका उद्देश्य रोजगार और बेरोजगार से जुड़े मुख्य संकेतकों जिसमें L F P R, W P R और यू आर का निम्नलिखित आधार पर अनुमान लगाना है, जिसके अंतर्गत वर्तमान की स्थिति में केवल शहरी क्षेत्रों के लिए तीन माह के अल्पकालिक समय अंतराल पर प्रमुख रोजगार और बेरोजगारी संकेतकों का अनुमान लगाया जाता है और वार्षिक रूप से ऐसा ग्रामीण तथा शहरी दोनों क्षेत्रों में सामान्य स्थिति और सी डब्ल्यू एस दोनों में रोजगार और बेरोजगार के अनुमान लगाए जाते हैं। इसके संदर्भ में आता है। फिर आता है कि इसके संदर्भ में देखते हैं कि पी एल एफ के में प्रयुक्त प्रमुख संकेतक के बारे में देखा जाए तो इसमें पहला संकेतक आता है श्रम बल भागीदारी में। श्रम बल भागीदारी में यह कुल आबादी में श्रम बल में शामिल व्यक्तियों का प्रतिशत होता है। इसमें कार्यरत और काम की तलाश में लगे लोगों को काम करने के लिए उपलब्ध लोग शामिल होते हैं। श्रमिक जनसंख्या अनुपात के बारे में कि इसमें कुल जनसंख्या में रोजगार प्राप्त व्यक्तियों का प्रतिशत होता है। फिर आता है बेरोजगारी दर के बारे में कि जिसमें बेरोजगारी की दर के संदर्भ में इसे श्रम बल में शामिल कुल लोगों में बेरोजगार व्यक्तियों के प्रतिशत के रूप में परिभाषित किया गया है। कार्यकलाप की स्थिति के बारे में कि इसमें यह निर्दिष्ट किया गया है कि इस अवधि के दौरान व्यक्ति द्वारा की गई कार्य गतिविधियों के आधार पर इसका निर्धारण किया जाता है। फिर आता है इसके अंतर्गत कि सामान्य स्थिति, सामान्य स्थिति के बारे में देख लेते हैं कि इसकी सामान्य स्थिति कार्य अवधि में गतिविधि का निर्धारण सर्वेक्षण तारीख से ठीक पहले तीन सौ पैंसठ दिनों के संदर्भ के आधार पर किया जाना चाहिए और वर्तमान साप्ताहिक स्थिति में यह कार्यावधि का निर्धारण तारीख से ठीक पहले सात दिनों में की संदर्भ अवधि के तहत किया जाना चाहिए। फिर आता है एल एफ पी एस के प्रमुख निष्कर्ष के बारे में। एल एफ पी आर में इसमें कुल ग्रामीण, कुल ग्रामीण और शहरी पुरुष महिला का यह प्रतिशत बताया गया है और फिर आता है इसके संदर्भ में डब्ल्यू पी आर और यू आर के प्रतिशत को दिखाया गया है। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक, मतलब कि संक्षिप्त सुर्खी के अंतर्गत नेक्स्ट टॉपिक आता है बॉन्ड, बॉन्ड यील्ड के बारे में। बॉन्ड यील्ड के क्या होते हैं? बॉन्ड यील्ड को हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने सरकारी प्रतिभूतियों को ओपन मार्केट ऑपरेशन के जरिए बेचने का फैसला किया है। इससे वित्त वर्ष 2023-24 में बॉन्ड यील्ड बढ़कर अपने उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है। आरबीआई बाजार में रुपये की लागत तरलता को बनाए रखने के लिए ओ एम ओ एस का उपयोग करता है। बॉन्ड जो होता है वह एक प्रकार का ऋण लिखत है, अर्थात यह बाजार से ऋण लेने का एक साधन होता है। इसे खरीद कर कोई निवेशक किसी इकाई पर कॉरपोरेट या सरकार को पैसा उधार देता है। इससे बॉन्ड जारीकर्ता को निर्धारित अवधि के लिए फ्लोटिंग दर या निश्चित ब्याज दर पर ऋण प्राप्त होता है। बॉन्ड का उपयोग कंपनियों, नगरपालिकाओं तथा कंपनियों, नगरपालिकाओं, राज्यों तथा संप्रभु सरकारों द्वारा लिखित विभिन्न परियोजनाओं और गतिविधियों के वित्त पोषण के जरिए धन जुटाने के लिए किया जाता है। फिर आता है कि सरकारी प्रतिभूतियां केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार द्वारा जारी किए जाने वाले व्यापार योग्य लिखित साधन होते हैं। लिखित या साधन होते हैं या सरकार की ऋण संबंधी जरूरतों को पूरा करते हैं। ये प्रतिभूतियां जो हैं वह अल्पावधि या दीर्घावधि की होती हैं और ऐसी प्रतिभूतियां जिनकी मूल परिपक्वता अवधि एक निश्चित एक वर्ष से कम होती है उन्हें आमतौर पर ट्रेजरी बिल कहा जाता है और इसी तरह से जिन प्रतिभूतियों की मूल परिपक्वता अवधि एक वर्ष या उससे अधिक होती है उन्हें सरकारी बॉन्ड या दिनांकित प्रतिभूति कहा जाता है। बॉन्ड यील्ड के बारे में, बॉन्ड यील्ड वह रिटर्न होता है जो कि एक निवेशक और इसकी संपूर्ण परिपक्वता अवधि के दौरान प्रत्येक वर्ष प्राप्त करने की उम्मीद रखता है, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है इसके संदर्भ में कि जब कोई निवेशक बॉन्ड खरीदता है तो वह अनिवार्य रूप से बॉन्ड जारीकर्ता का पैसा उधार देता है। बदले में बॉन्ड जारीकर्ता बॉन्ड के पूरे जीवन काल में निवेशकों को ब्याज भुगतान करते हैं और इसकी परिपक्वता अवधि पर बॉन्ड के अंकित मूल्य को चुकाता है। यील्ड को आमतौर पर ब्याज दर या जारीकर्ता के लिए उधार प्राप्त करने की लागत के रूप में भी जाना जाता है। जब बाजार में ब्याज दर का स्तर बढ़ता है तो बॉन्ड की कीमत भी कम हो जाती है और इसके विपरीत जब ब्याज दर मार्केट या मार्केट यील्ड में गिरावट होती है तो बॉन्ड की बॉन्ड की कीमत बढ़ जाती है। किसी बॉन्ड की यील्ड को उसकी कीमत के व्युत्क्रमानुपाती होती है। जब किसी बॉन्ड की कीमत को कम की जाती है और यह बढ़ती है। फिर आता है इसमें बॉन्ड मूल्य और प्रतिफल के बारे में दिखाया गया है, जिसमें बॉन्ड यील्ड और बॉन्ड मूल्य को दिखाया गया है। बॉन्ड यील्ड या बॉन्ड मूल्य के बारे में इसके संदर्भ को यह संबोधित करता है। अब आती है हमारी नेक्स्ट सुर्खी, जिसमें व्यापार और विकास रिपोर्ट 2023 के बारे में बताया गया है। संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास संगठन या अंकटाड के द्वारा यह रिपोर्ट जारी की जाती है। रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं को देखा जाए तो जिसमें पहला आता है कि इस रिपोर्ट में वैश्विक अर्थव्यवस्था की वर्तमान स्थिति का विश्लेषण किया गया है। साथ ही इस रिपोर्ट से जुड़ी कई चुनौतियों का भी प्रकाश डाला गया है। वैश्विक स्तर की अर्थव्यवस्था की स्थिति के बारे में देखें तो इसमें पहला आता है कि 2023 में वैश्विक अर्थव्यवस्था की समृद्धि दर 2.4 परसेंट रहने का अनुमान है। पूर्वी और मध्य एशिया को छोड़कर पूरी वैश्विक अर्थव्यवस्था की समृद्धि 2022 के बाद से धीमी हो गई है। गरीब देशों की ऋणग्रस्तता, प्रमुख क्षेत्रों में धीमी समृद्धि, एक बहुपक्षीय संस्थाओं की ओर से संतोषजनक प्रतिक्रिया न मिलने के कारण जो रुझान दिखाई पड़ रहे हैं वे काफ़ी चिंताजनक होते हैं।
फिर आता है कि भारत में अर्थव्यवस्था से जुड़े अनुमान के बारे में, जिसमें पहला आता है कि भारत की आर्थिक समृद्धि दर 2023 में 6.6 परसेंट और 2024 में 6.2 परसेंट रहने का अनुमान है। इसके संदर्भ में आता है कि भारत में निजी और सरकारी क्षेत्र के साथ साथ बाह्य क्षेत्र में भी घरेलू विकास में योगदान योगदान दिया गया है। जून 2023 में बेरोजगारी दर 8.5 परसेंट होना और बढ़ती असमानता भारत के लिए एक चिंता का विषय बना हुआ है। चलिए तो जानते हैं अंकटाड के बारे में कि अंकटाड का मुख्यालय कहाँ पर है। अंकटाड का मुख्यालय जेनेवा में है। यह एक संयुक्त राष्ट्र का एक स्थायी अंतर सरकारी निकाय है। इसकी स्थापना उन्नीस में की गई है। भारत सहित इसमें एक सौ पंचानवे देश हैं, जिसमें इसके अंतर्गत जो कार्य सौंपे गए हैं इसको, जिसमें पहला आता है कि इसका काम काज चार मुख्य क्षेत्रों पर केंद्रित है, जिसमें व्यापार और विकास, निवेश और उद्यम, प्रौद्योगिकी में नवाचार तथा समष्टि अर्थशास्त्र एवं विकास नीतियां होते हैं। इसके मुख्य कार्यों में आता है कि यह विकासशील देशों को वैश्विक अर्थव्यवस्था में अधिक न्यायसंगत रूप में भाग लेने में मदद करता है। व्यापार, निवेश, वित्त और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण की सहायता से विकासशील देशों में समावेशी और संधारणीय विकास को बढ़ावा देना है। और यह अंकटाड के द्वारा निम्न रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है, जिसमें व्यापार और विकास रिपोर्ट, विश्व निवेश रिपोर्ट, डिजिटल अर्थव्यवस्था पर रिपोर्ट, प्रौद्योगिकी नवाचार रिपोर्ट, सामुद्रिक परिवहन पर समीक्षा रिपोर्ट इसके द्वारा प्रकाशित की जाती है। रिपोर्ट में की गई प्रमुख सिफारिश पर नजर डालें तो जिसमें पहला आता है वित्तीय स्थिरता के संदर्भ में केंद्रीय बैंकों को निश्चित निजी और सार्वजनिक क्षेत्रों पर के लिए एक दीर्घकालिक वित्तीय स्थिरता बनाए रखने के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर समन्वय को मजबूत करना चाहिए। फिर नेक्स्ट आता है कि सामाजिक सुरक्षा के संदर्भ में, जिसमें व्यापक सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए वास्तविक वेतन में वृद्धि और अन्य प्रतिबद्धताओं की जरूरत होना चाहिए। एनर्जी ट्रांजैक्शन एग्रीमेंट होना चाहिए, जिसमें प्रौद्योगिकी हस्तांतरण और जलवायु अनुकूलन के लिए वित्त तक विश्वसनीय पहुंच की सुविधा के लिए जी ट्वेंटी, विश्व व्यापार संगठन, आईएमएफ और विश्व बैंक के तत्वावधान में समझौते किए जाने चाहिए। व्यापार विनिमय के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कमोडिटी खाद्य पदार्थों के व्यापार को विनियमित करने के लिए व्यवस्थित दृष्टिकोण विकसित करने की आवश्यकता है। डेट सर्विसिंग और वित्तीय अवसंरचना में सुधार की डेट सर्विसिंग में भारी बोझ को दूर करने के लिए वैश्विक वित्तीय अवसंरचना से जुड़े नियमों, प्रक्रियाओं को करने की आवश्यकता है। डेट सर्विसिंग एक ऐसे आशय किसी कंपनी या व्यक्ति के सभी ऋण चुकाने वाली आवश्यक नकदी से होता है। अब आता है तुरंत सुधारात्मक कार्यवाही फ्रेमवर्क के बारे में, जिसमें पहला आता है इसके अंतर्गत कि भारतीय रिजर्व बैंक अक्टूबर 2024 से सरकारी स्वामित्व वाली एनबीएफसी को भी पीसीए पर्यवेक्षी मानदंड के दायरे में लाएगा। त्वरित सुधारात्मक पर्यवेक्षण या कार्यवाही का उद्देश्य सभी सम, सही समय पर पर्यवेक्षी उपायों को लागू करना और इसके तहत पर्यवेक्षित संस्थाओं के समय पर सुधार संबंधी उपायों को शुरू और लागू करना है ताकि उन्हें वित्तीय संकट से बचाया जा सके। फिर आता है कि एनबीएफसी के लिए पीसीए फ्रेमवर्क 14 दिसंबर 2021।
इक्कीस को आरंभ किया गया था और तब फ्रेमवर्क की समीक्षा की जाती रही है। नई समीक्षा के तहत 1 अक्टूबर 2024 से सरकारी एनबीएफसी को भी पीसीए फ्रेमवर्क के दायरे में लाने का निर्णय लिया गया है और इस एनबीएफसी का यह फ्रेमवर्क इकतीस मार्च 2024 तक या उसके बाद की जा चुकी वित्तीय लेन देन लेखा परीक्षा के आधार पर लागू होगा। बेस लेयर में उन एनबीएफसी को वर्गीकृत किया गया है जो जमा स्वीकार नहीं करती है, जिनकी परिसंपत्ति का आकार एक हज़ार करोड़ होता है। बेस लेयर के अतिरिक्त तीन लेयर भी होती हैं, जिसे मिडल लेयर, अपर लेयर और टॉप लेयर कहा जाता है। सरकारी एनबीएफसी में शामिल है PCF, PFC, REC, IRFC, IFCI इसके अंतर्गत ही शामिल होते हैं। अब आता है कि एनबीएफसी को पीसीए फ्रेमवर्क के दायरे में निम्नलिखित कारण लाने के निम्नलिखित कारण होते हैं, जिसमें पहला आता है वित्तीय दृष्टि से एनबीएफसी का आकार काफ़ी बढ़ गया है। दूसरा आता है वित्तीय प्रणाली में अन्य घटकों के साथ इससे जुड़े हो जाने और ये अर्थव्यवस्था के लिए अधिक और महत्वपूर्ण हो गई है। अब आता है सुधारात्मक कार्यवाही के बारे में। सुधारात्मक कार्यवाही गवर्नेंस, पूंजी, लाभप्रदता और व्यवसाय से संबंधित विवेकाधीन कार्यवाहियाँ होती हैं और ये लाभांश वितरण, लाभ प्रेषण पर प्रतिबंध लगाती हैं और शाखा विस्तार पर भी प्रतिबंध लगाती हैं। अब आता है हमारा नेक्स्ट हेडिंग भारतीय रिजर्व बैंक के बारे में। भारतीय रिजर्व बैंक बिलफुल डिफॉल्टर्स और लार्ज डिफॉल्टर्स के साथ व्यवहार दिशा निर्देश 2023 के बारे में। इसके अंतर्गत जानते हैं कि इन दिशा निर्देशों के तहत आरबीआई ने विनियमित संस्थाओं के अधिकार क्षेत्र का विस्तार किया हुआ है और ये संस्थाएं जब उधारदाताओं उधारकर्ताओं को बिलफुल डिफॉल्टर के रूप में वर्गीकृत कर सकती हैं और बिलफुल डिफॉल्ट की परिभाषा का विस्तार कर सकती है और उनकी प्रक्रिया में सुधार कर सकती हैं। इनके दिशा निर्देशों संबंधित मुख्य बिंदुओं के बारे में देखें तो इसमें यह किन पर लागू होती हैं। यह बैंक, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान, सरकारी बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, स्थानीय bank, NABARD, SIDBI, EXIM bank, N H F, N H F B और N A B F I D और जैसी अखिल भारतीय वित्तीय संस्थान सहित विनियमित संस्थाएं इसके अंतर्गत आती हैं। परिभाषा के बारे में, परिभाषा यह एक बिलफुल डिफॉल्टर एक ऐसा उधारकर्ता या गारंटर होता है जो ऋण चुकाने में सक्षम होने के बाद ऋण की अदायगी नहीं करता और इसके तहत न्यूनतम बकाया राशि 25 लाख रुपया उससे अधिक होनी चाहिए। लार्ज बिलफुल डिफॉल्टर जो होता है, लार्ज डिफॉल्टर वह होता है जो डिफॉल्ट राशि को एक करोड़ या उससे अधिक की होती है, इसके संदर्भ में आता है। बिलफुल डिफॉल्टर की समीक्षा एवं अंतिम निर्णय के बारे में देखें तो यह किसी खाते को गैर निष्पादित परिसंपत्तियों के रूप में वर्गीकृत किए जाने वाले छह महीने के भीतर होगी और इसके पहले कोई विशेष समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है। पहचान प्रक्रिया के बारे में, पहचान प्रक्रिया एक पहचान समिति द्वारा साक्ष्यों की जांच के बाद किसी उधारकर्ता को बिलफुल डिफॉल्टर के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा और इसके बाद बिलफुल डिफॉल्टर में कारण बताओ नोटिस भी जारी किया जाएगा। समीक्षा समिति के अंतर्गत यह बिलफुल डिफॉल्टर के रूप में वर्गीकरण के लिए पहचान समिति के प्रस्ताव पर भी विचार करती है। और इसके अन्य प्रावधानों को देखा जाए तो बिलफुल डिफॉल्टर पर कोई अतिरिक्त क्रेडिट सुविधा नहीं दी जाती और यह रोक बिल्कुल डिफॉल्टर की सूची से हटने के बाद एक वर्ष तक प्रभावी रहेगी, जो ऋणदाता में मूल मूल देनदार के खिलाफ कार्रवाई को पूरी किए बिना गारंटर के खिलाफ कार्रवाई कर सकेगा। अब आता है कार्ड ऑन फ़ाइल टोकनाइजेशन के बारे में। कार्ड आरबीआई के द्वारा कार्ड ऑन फ़ाइल टोकनाइजेशन के लिए एक नए चैनल प्रस्तुत किए गए हैं। टोकनाइजेशन की प्रक्रिया कार्ड का पूरा डिटेल भरने की जगह एक यूनिट टोकन या कोड से भुगतान करने के लिए किया जाता है, जिसके ज़रिए card number, card verification value जैसी संवेदनशील जानकारी उजागर किए बिना सुरक्षित ऑनलाइन खरीदारी भी की जाती है। फिर आता है कि यह 2022 में इस प्रक्रिया को लागू किया गया था और वर्तमान में सी ओ एफ टी टोकन केवल मर्चेंट के लिए एप्लीकेशन या वेब पेज के माध्यम पर सृजित किया जाता है। यह टोकन प्रक्रिया सी ओ एफ टी टोकन सृजित को सीधे बैंक के स्तर पर जारी रखने का एक प्रस्ताव किया गया है। इसके नए कदमों में उद्देश्य के रूप में देखा जाए तो यह प्रत्येक ऐप पर टोकन प्रक्रिया के डुप्लीकेशन को खत्म करने के साथ साथ ट्रांजैक्शन संबंधी सुरक्षा में वृद्धि करना है और इससे कार्ड से डेटा से संबंधित धोखाधड़ी में भी कमी आएगी। अब आता है वस्तु एवं सेवा कर परिषद की बावनवीं बैठक जो आयोजित की गई है उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं, इसकी सिफारिशों के बारे में देखते हैं, जिसमें पहला आता है कि जिला खनिज प्रतिष्ठान न्यास एक तरह से सरकारी प्राधिकरण और उसी तरह की जीएसटी के लिए एक छूट का पात्र है। इसके संदर्भ में आता है इसके सीरे या मोलेसिस के बारे में, जो कि जीएसटी पर 28 परसेंट से घटाकर 5 परसेंट की सिफारिश की गई है और चीनी मिलें गन्ना किसानों को त्वरित भुगतान कर सकेंगे। मानव उपभोग के लिए अल्कोहल युक्त मदिरा के निर्माण के उपयोग किए जाने वाले एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहल को जीएसटी के दायरे से बाहर करने की सिफारिश की गई है तथा यह यानी उच्च सांद्रता वाला अल्कोहल होता है जो फार्मास्यूटिकल, परफ्यूम, टॉयलेटरी, साबुन, मंजन इत्यादि के लिए प्रमुख घटक के रूप में कार्य करता है। G S T G S T A T सदस्यों की योग्यता के बारे में, जिसमें यह ये सुनिश्चित की जाती है कि यह अधिनियम 2017 के प्रावधानों में अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 को संरेखित करेगा, जिसमें अध्यक्ष एवं सदस्यों की न्यूनतम आयु 50 वर्ष होना चाहिए, जिसका कार्यकाल 70 या 67 वर्ष तक होना चाहिए। अब जानते हैं जीएसटी परिषद के बारे में। जीएसटी परिषद के बारे में जानें कि संविधान के अनुच्छेद 279 ए के उपबंधों के अधीन जीएसटी परिषद की स्थापना की गई। यह एक संवैधानिक निकाय है जिसे अनुच्छेद दो सौ उन्यासी एक एक सौ एक भी संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के माध्यम से इसे जोड़ा गया था। इसके अध्यक्ष केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं और इसके सदस्य केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री या राजस्व राजस्व प्रभारी, वित्त या कराधान के प्रभारी मंत्री या प्रत्येक राज्य सरकार द्वारा नामित कोई कार्य मंत्री होता है। फिर इसका कार्य जो होता है वह जीएसटी के कार्यान्वयन से संबंधित मुद्दों की सिफारिश करना है और मतदान के माध्यम से निर्णय लेने के संदर्भ में निर्णय के लिए उपस्थित और मतदान करने वाले तीन बटे चार सदस्य की आवश्यकता होती है और इसमें डाले गए केंद्र की हिस्सेदारी तैंतीस परसेंट होती है। अब आता है जीएसटी अपीली प्राधिकरण के बारे में। जीएसटी ए टी अपीलीय प्राधिकरण के बारे में, जो कि केंद्रीय जीएसटी अधिनियम 2017 का एक वैधानिक निकाय है। यह जीएसटी के कानूनों के तहत अपील का एक दूसरा मंच है, जो केंद्र या राज्यों के बीच विवाद समाधान का पहला साझा मंच होता है और पहले स्थान पर यह अपीलीय प्राधिकरण भी है। यह अपीलीय प्राधिकरण पुनरीक्षण प्राधिकरण द्वारा पारित आदेशों की अपीलों की सुनवाई करता है, इसके संदर्भ में आता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष के बारे में। एन आई आई एफ और ने 600 मिलियन डॉलर के भारत जापान कोष की स्थापना के लिए Japan bank for international cooperation के साथ सहयोग किया है। इस कोष में जे बी आई सी और भारत सरकार के एंकर निवेशक होंगे और एक एंकर निवेशक किसी नई फंड में पूंजी लगाने का पहला निवेशक होता है। एन आई आई एफ के बारे में यह इसे भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय और भारतीय निवेशकों के लिए एक सहयोगी निवेश प्लेटफॉर्म होता है। एन आई आई एफ प्लेटफॉर्म के तहत सरकार के तीन फंड होते हैं, जिसमें पहला आता है मास्टर फंड, दूसरा आता है फंड ऑफ फंड, तीसरा आता है स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटी फंड। एनआईआईएफ का उद्देश्य मुख्य तौर पर इक्विटी और इक्विटी से जुड़े विपत्रों का निवेश करना भी होता है। अब आता है I R D A I ने बीमा वाहक दिशा निर्देशों के बारे जारी किए हुए हैं इनके बारे में, जिसमें आता है कि इसका उद्देश्य कि ऐसी महिला केंद्रित वितरण चैनल स्थापित करना है जो प्रत्येक गांव में बीमा समावेशन और जागरूकता बढ़ाने पर केंद्रित है, जिसका उद्देश्य देश के हर कोने में बीमा की पहुंच और उपलब्धता में सुधार हो। बीमा वाहकों के काम का दायरा दायरे के बारे में कि यह गाँव में बीमा के बारे में जागरूकता बढ़ाने के अलावा प्रपोजल फॉर्म भरने, ग्राहकों के लिए केवाईसी प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाने, बीमा पॉलिसी जारी करने आदि तक होने की संभावना है। यह I R D A I की सभी के लिए बीमा लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक रणनीति का हिस्सा है। अब आता है क्रिटिकल और सामरिक खनिज के बारे में। क्रिटिकल और सामरिक खनिज के केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तीन क्रिटिकल और सामरिक खनिजों में लिथियम, नाइओबियम, दुर्लभ भूतत्वों के खनन के लिए रॉयल्टी दरों को मंजूरी दी है। क्रिटिकल खनिजों को किसी देश में आर्थिक विकास और उसकी राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए अत्यंत आवश्यक माना जाता है और कोई खनिज क्रिटिकल खनिज है नहीं, इसका मापन दो मानदंडों पर होता है, जिसमें आर्थिक महत्व और आपूर्ति संबंधी जोखिम को किया जाता है। फिर आता है कि रॉयल्टी दरों को मंजूरी देने के बाद केंद्र सरकार ने देश में पहली बार इन क्रिटिकल खनिजों को खनन हेतु ब्लॉक्स की नीलामी कर दी है। यह देश की संपदा पर सरकार का प्रभुत्व स्वामित्व होता है, इसलिए यह खनन करने वाली कंपनी को खनिज पदार्थों का खनन करने के बदले सरकार को निर्धारित दरों पर आर्थिक भुगतान करना होता है, जिसमें आर्थिक भुगतान को ही रॉयल्टी कहा जाता है। खान और खनिज खनिज विकास विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन की दूसरी अनुसूची में रॉयल्टी दरों से संबंधित है। यह किसी खनिज के लिए रॉयल्टी दर निर्धारित नहीं की गई हो और यह रॉयल्टी ये दर जो है वह औसत बिक्री मूल्य की बारह प्रतिशत होती है, जिसमें लिथियम, नाइओबियम, दुर्लभ भूतत्वों के लिए क्रमशः तीन प्रतिशत, तीन प्रतिशत और एक परसेंट की रॉयल्टी निर्धारित की जाती है। वर्तमान में भारत में रॉयल्टी दरें दुनिया में सबसे अधिक की गई हैं, जिसमें प्रतिस्पर्धात्मक प्रभावित होते हैं, जिसमें खनन करने वाली कंपनियों पर आर्थिक बोझ भी बढ़ता है। इसके महत्व के बारे में, इसमें खनिज के लिए रॉयल्टी दरों को वैश्विक स्तरों के अनुरूप लाने के लिए खनन क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा मिलेगा। कम रॉयल्टी दरें रखने के लिए भारत में खनिज की खोज करने के लिए कार्य को बढ़ावा मिलेगा और इससे आयात पर निर्भरता को कम करने, आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने, आपूर्ति श्रृंखला में बाधाओं से पैदा होने वाली समस्याओं को कम करने में सहायता मिलती है। इस दिशा में की गई पहलों में आती है 2023 में एमएमआरडीए के संशोधन करके छह खनिजों को इस सूची से हटा दिया गया है। फिर आता है इसके अंतर्गत की महत्वपूर्ण खनिजों की प्राप्ति के लिए खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड नामक एक सरकारी उद्यम संस्थान की स्थापना की गई है और 24 महत्वपूर्ण सामरिक खनिजों के लिए खनन पट्टे समग्र लाइसेंस की नीलामी की प्रक्रिया शुरू की गई है। इसके अंतर्गत ये प्रमुख पहले आती हैं। अब आता है इंडिया स्मार्ट सिटी पुरस्कार प्रतियोगिता के बारे में। यह पुरस्कार प्रतियोगिता का आयोजन आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा स्मार्ट सिटी मिशन के तहत किया गया है, किया जाता है। इसके अंतर्गत आता है कि यह प्रक्रिया जो है वह इन शहरों, परियोजनाओं और नवीन विचारों को मान्यता देता है जो पुरस्कृत करता है, जो सौ स्मार्ट शहरों में सतत विकास को बढ़ावा दे रहे हों। साथ ही समावेशी और न्यायसंगत स्वास्थ्य और सहयोगी शहरों के विकास को प्रोत्साहित करते हैं। यह 2018, 2019 और 2020 में इसके तीन संस्करण संस्करण प्रस्तावित हो चुके हैं, जिसमें शीर्ष तीन स्मार्ट सिटी में इंदौर, सूरत, आगरा, तीन शीर्ष राज्य में मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान और शीर्ष केंद्र शासित प्रदेश में चंडीगढ़ आता है। फिर आता है पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए गोवा रोड मैप के बारे में। गोवा रोड मैप जो कि जी ट्वेंटी की दिल्ली घोषणा पत्र के सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए गोवा रोड मैप को रेखांकित किया गया। इस रोड मैप के अंतर्गत पांच प्राथमिकताएं हैं, जिसमें आती है हरित पर्यटन, डिजिटलीकरण, कौशल विकास, पर्यटन, एमएसएमई और गंतव्य प्रबंधन आता है। दिल्ली घोषणा पत्र में ट्रैवल फॉर लाइफ पहल की शुरुआत की गई है। यह पहल सभी पर्यटकों और पर्यटक व्यवसायों को एक ऐसे सरल कार्य के लिए प्रेरित करना है जिनका पर्यावरण संरक्षण, जलवायु कार्यवाही के लिए विशेष महत्व हो। इसके अलावा पर्यटन मंत्रालय ने संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन के सहयोग से जी ट्वेंटी पर्यटन और एस डी जी डैशबोर्ड शुरू किया है। यह डैशबोर्ड एक वैश्विक रिपोजिटरी के रूप में कार्य करता है। रिपोजिटरी जी ट्वेंटी देशों की संधारणीय पर्यटन प्रणालियों और नीतियों के सर्वोत्तम उदाहरणों और केस स्टडी को प्रदर्शित करता है। अब आता है निर्यातित उत्पादों पर शुल्कों और करों की छूट योजना के बारे में। यह जो छूट योजना है, इस योजना के संदर्भ में देखें कि इस योजना को वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने, ने के समर्थन को 30 जून 2024 तक बढ़ाने की घोषणा की है। इस योजना के बारे में जानें कि यह निर्यात पर शुल्क छूट योजना के रूप में कार्य शुरू की गई है। इस योजना के अंतर्गत उन निर्यातकों को संबद्ध शुल्क या करों की प्राप्त राशि को वापस कर दी है जिन्होंने अन्य योजनाओं इन योजनाओं के तहत छूट प्राप्त नहीं की है, जिसमें इन संबंध करों में शामिल हैं, जिसमें स्थानीय कर, कोयला कर, कोयला कर, कोयला उपकर, मंडी कर आदि आते हैं। यह योजना वैश्विक स्तर पर स्वीकृत और सिद्धांत पर आधारित है। वह सिद्धांत के अनुसार करों एवं शुल्कों का निर्यात नहीं किया जाना चाहिए। यह विश्व व्यापार संगठन के नियमों के अनुरूप है। इसे एंड टू एंड IT परिवेश में लागू किया जा रहा है। अब आते हैं हमारी नेक्स्ट सुर्खियां, स्वचालित स्टेक होल्डर प्रमाण पत्र के बारे में। यह जो है वह वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने विदेश व्यापार नीति 2023 के तहत सिस्टम आधारित स्वचालित स्टेक होल्डर प्रमाण पत्र जारी किया हुआ है। अब प्रमाण पत्र IT प्रणाली द्वारा जारी किया जाता है, जो कि प्रमाण पत्र वाणिज्य जानकारी और सांख्यिकी महानिदेशालय के पास उपलब्ध पण्य निर्यात और इलेक्ट्रॉनिक डेटा या अन्य जोखिम मापदंडों के आधार पर उपलब्ध होगा। ये स्टेक होल्डर ऐसे बिजनेस लीडर होते हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया हो और देश के विदेश व्यापार में अधिक योगदान दिया हो। अब आता है प्रमाण पत्र के महत्व के बारे में, जिसमें आज पहला आता है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भारतीय निर्यातकों की विश्वसनीयता बढ़ेगी, कस्टम क्लियरेंस में प्राथमिकता मिलेगी और छूट प्राप्त होगी। इसके संदर्भ में प्रमाण पत्र का महत्व है। अब आता है मोरियाना, प्रोजेक्ट मोरियाना के बारे में। प्रोजेक्ट मोरियाना तीन B I S innovation hub केंद्रों में संयुक्त रूप से विकसित किया गया है, जिसमें दाशुइक, Singapore, euro system hub sectors centre शामिल है। इसका Bank of France, Monetary Authority of Singapore, Swiss National Bank के साथ इसमें विकास किया गया है। अब आता है इसके संदर्भ में देखा जाए तो इस परियोजना में वित्तीय और वित्तीय संस्थानों के लिए होलसेल केंद्रीय डिजिटल मुद्राओं की सीमा पार व्यापार और निपटान परीक्षण किया गया है। इसने पब्लिक ब्लॉकचेन की एक नई विकेंद्रीकृत वित्त प्रौद्योगिकी अवधारणाओं का उपयोग किया है। होलसेल सीबीडीसी का तात्पर्य केंद्रीय बैंक भंडार में अंतर बैंक हस्तांतरण संबंधी होलसेल लेन देन से निपटान करना है। अब आता है वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 के बारे में। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 की चालीसवीं रैंक बरकरार रही है। अब जानते हैं विश्व बौद्धिक संपदा सूचकांक के बारे में, जिसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसकी उत्पत्ति संयुक्त राष्ट्र के एक विशेष कार्यक्रम के दौरान 1967 के तहत की गई, जिसका उद्देश्य एक संतुलित और सुलभ अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा प्रणाली का विकास करना है। इसमें एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं, जिसमें भारत भी इसका सदस्य देश है। संगठनात्मक संरचना में महासभा और समन्वय समिति है, जिसमें प्रमुख संधियों के बारे में या औद्योगिक संपत्ति की सुरक्षा के लिए पेरिस कन्वेंशन 1998 में और साहित्यिक और कलात्मक कार्यों के संरक्षण के लिए बर्न कन्वेंशन 1992 और पेटेंट सहयोग 1998। इसमें भारतीय तीन इसमें भारत इन तीनों संधियों का एक पक्षकार देश है। अब आता है हमारे नेक्स्ट इसके अंतर्गत कि जी आई ए विश्व की सरकारों के लिए अपने अपने देशों में सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में होने वाले नवाचार आधारित बदलावों का आकलन करने का एक विश्वसनीय तरीका है। इस Cornell University Institute Business School बीपू संयुक्त रूप से प्रतिवर्ष से जारी करता है और नवाचार के मापदंडों में आता है संस्थान है, मानव पूंजी अनुसंधान अवसंरचना, बाजार परिष्करण, व्यापार का परिष्करण, ज्ञान और प्रौद्योगिकी और रचनात्मक आउटपुट इसके प्रमुख मापदंड आते हैं।
अब आता है सूचकांक के मुख्य बिंदु। सूचकांक के मुख्य बिंदु में आता है कि स्विट्जरलैंड लगातार तेरहवें स्थान पर जीआईआई में पहले तेरहवें वर्ष जीआईआई में पहले स्थान पर रहा और वैश्विक स्तर पर मजबूत तकनीकी प्रगति हुई। साथ ही इलेक्ट्रिक वाहन और ऑटोमेशन जैसे प्रौद्योगिकियों को अपनाने में तेजी आई। भारत में नवाचार की स्थिति में भारत निम्न मध्यम आय वर्ग वाले देशों में अग्रणी और स्थिर बना हुआ है तथा भारत ने लगातार तेरहवें वर्ष नवाचार में बहुत बेहतर प्रदर्शन करने का कीर्तिमान हासिल किया है। शोध प्रकाशन आउटपुट के मामले में भारत ने यूनाइटेड किंगडम के पीछे छोड़ दिया है और जर्मनी केवल एक रैंक के पीछे है। और शीर्ष दो क्लस्टर्स में भारत के चार क्लस्टर शामिल हैं, जिसमें बेंगलुरु, दिल्ली, चेन्नई और मुंबई आते हैं। अब आता है हमारे नेक्स्ट मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक के बारे में। जी ट्वेंटी विशेषज्ञ समूह ने bigger bigger bolder better multilateral development bank शीर्षक से एक रिपोर्ट प्रकाशित की है। यह रिपोर्ट मोरक्को के मराकेश में आयोजित जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की चौथी बैठक प्रस्तुत की गई है। इस बैठक में स्वतंत्र विशेषज्ञ समूह ने रिपोर्ट का दूसरा भाग प्रस्तुत किया है। यह रिपोर्ट बिगर बोल्डर बेटर की थीम पर एक बहुपक्षीय विकास बैंक के सुधारों को केंद्रित करती है। इसके संदर्भ में इस रिपोर्ट का पहला प्रथम भाग प्रस्तुत किया गया है, जिसमें दो हज़ार तीस में एमडीबी के वार्षिक ऋणदान स्तरों को तीन गुना बढ़ाकर 390 बिलियन कर दिया गया है, डॉलर कर दिया गया है। एमडीबी के वित्तीय संस्थान होते हैं जिनकी स्थापना विश्व के कई देशों से मिलकर कार्य करती है, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय कानून द्वारा शासित होती है, जिसमें ब्रेटन वुड्स संगठन, एशियाई विकास बैंक आदि इसके अंतर्गत आता है। अब आता है रिपोर्ट में की गई सिफारिशों के बारे में, जिसमें पहली आती है बेटर एमडीबी के बारे में। बेटर एनडीडी जो है वह निम्न और मध्यम आय वाले देशों के मध्य बाह्य वित्त पोषण अंतराल में जुड़ी मुख्य समस्या समाधान करती है। फिर आता है बिगर एमडी के बारे में, जो कि जोखिम से बचने की प्रवृत्ति के बजाय सूचित जोखिम लेने की प्रवृत्ति को बढ़ावा देने के लिए निजी वित्त को प्रोत्साहित करना चाहिए। फिर आता है बोल्डर एमडीबी, जो कि कैस्केड सिद्धांत को अपनाती है और इसका तात्पर्य है कि यह सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ऋण प्रदान करने से बचती है और निजी क्षेत्र के वित्त का प्रबंध किया जाता है। बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी को भी सशक्त बनाती है। अब आता है उभरते बाजार बॉन्ड सूचकांक के बारे में, जैसे जेपी मॉर्गन जून 2024 ने भारत सरकार के बॉन्ड को अपनाने वाले बेंचमार्क ईएमबीआई से जोड़ेगा। ईएमबीआई उन अंतर्राष्ट्रीय सरकारों और कॉरपोरेट बॉन्ड के कुल रिटर्न प्रदर्शन को मापने के लिए बेंचमार्क सूचकांक है जो विशिष्ट तरलता और संरचनात्मक और संरचनाओं को पूरा करते हैं। इसके संदर्भ में आता है। अब आता है ईएमबीआई में शामिल होने वाले निम्नलिखित संभावित परिणाम हो सकते हैं, जिसमें पहला आता है कि देश की संप्रभु उधार लागत में कमी हो सकती है। दूसरा आता है चालू लागत खाते के वित्त पोषण में मदद मिलती है। फिर इसका तीसरा आता है कि घरेलू वित्तदाताओं के लिए अधिक उत्पादकता परिसंपत्तियों में निवेश में तरलता प्राप्त होती है। और चौथा आता है कि रुपये की मांग में वृद्धि होती है और इसके मूल्य समर्थन भी मिल सकता है आदि।
यहाँ पर ये टॉपिक फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और PDF के लिए UPSC PSC With Deeksha पर जाकर आप PDF इस आ, की प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।